शुशान सिंग राजपूत की तरह पॉलिवूर्ड में न जाने कितने ऐसे एक्टर और एक्टरिस हैं जो की बेहत डिप्रेशन में जी रहे हैं लेकिन किसी को भी समझ नहीं आता और मामले का पता तब चल जाता है जब इल लिला समाप्त हो जाती है जी हां एक ऐसा ही मामला स हमेशा सोशल मीडिया पर सक्रिय भूमी का निभाने वाली एरा खान ने इस बार अपने कमफर्ट जोन से बाहर निकल कर कुछ अलग करने की कोशिश की है मेंटल हेल्थ डे की मौके पर उन्होंने अपनी जिंदगी का दर्द पूरी दुनिया के साथ शेयर किया है उन्होंन सर्य आमिर की बेटी बता रही है कि वे डिप्रेशन से जूज रही है तिछले 4 सालों से वे डिप्रेशन से लट रही है सोशल मीडिया पर यह वीडियो वाइरल हो रहा है वीडियो में एरा कह रही है Hi, I'm depressed and I have been for more than four years now. I've been to a doctor, I'm clinically depressed, but I'm doing much better now. And for over a year now, I've wanted to do something for mental health, but I wasn't sure what to do. So I've decided to take you on a journey, my journey, and see what happens. So hopefully we'll get to know ourselves slightly better, understand mental illness slightly better. And I've thought of so many things to say next. What should I say next? What should be the first thing I say after I'm depressed? Why am I doing this? So let's start from where I started. What do I have to be depressed about? Who am I to be depressed? I have everything, right? इरा खान के इस वीडियो पर कई तरह की प्रतिक्रियाएं आ रही है. हर कोई इरा की हिम्मत की तारिफ कर रहा है. अपने डिप्रेशन के बारे में खुल कर बोलना आसान नहीं होता है. लेकिन इरा ने ना सिर्फ बोला है बलकि उन्हें किसी भी तरह की शर्मिंदगी नहीं है. वे सभी से यही उम्मीद लगाए बैठी है कि हर कोई mental health के महत्व को समझे और समझना बेहत जरूरी है. क्योंकि मानशिक सान्ती बहुत जरूरी है और ये इश्वर की क्रिपा से सब को मिले. बेग स्क्रिन के यही दुआ है कि हर कोई मानशिक सान्ती को प्राप्त करे. देखते रहे बेग स्क्रिन ताजा अपडेट्स के लिए हमारा वेल आइकन जरूर दबाईए.